Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं पूजा लूथरा और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं काजू ओट्स रवा इडली बनाने की रेसिपी। ये रेसिपी मैं डेडिकेट कर रही हूँ कामिनी को। कामिनी मेरी एक सब्सक्राइबर है, so this is for you Kamini. ये जो ओट्स रवा इडली की रेसिपी है ये low carb and high fibre है। सो जो लोग वेट कॉन्शियस हैं, diet conscious है या फिर डायबिटिक पेशेंट्स हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छी ब्रेकफास्ट डिश है। तो चलिए जानते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए मैंने लिया है डेढ़ कप ओट्स, एक कप सूजी हम यूज़ करेंगे, एक कप दही हमें चाहिए और हमें चाहिए डेढ़ कप पानी, साथ ही थोड़ा सा धनिया बारीक कटा हुआ, एक हरी मिर्च बारीक कटी हम इसमें यूज़ करेंगे, एक गाजर बारीक कटी हुई, आठ से दस काजू मैंने लिए हैं उनको बारीक काट लिया है, अदरक हमें चाहिए बारीक कटी हुई और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल चाहिए हमारे को टेम्परिंग के लिए और मोल्ड की ग्रीजिंग के लिए। और हमें चाहिए नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा राई या मस्टर्ड सीड्स और एक इनो का सैशे। तो ये तो हुए इंग्रेडिएंट्स। चलिए जानते हैं ओट्स रवा इडली को बनाना कैसे है। तो सबसे पहले हम ओट्स को, जो कि डेढ़ कप ओट्स हमने लिए थे, उनको मिक्सी में पीस कर आटा इनका बना लेंगे। देखिए मैंने ओट्स को पीस लिया है और आटे की तरह से इसका टेक्सचर हो गया है। अब हम इसे एक मिक्सिंग मिक्सिंग बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप सूजी। इसके बाद हम ऐड करेंगे एक कप दही और इसमें हम डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करके हम इसे आधे घंटे के लिए ढक कर रख देंगे।
आधे घंटे के बाद यानी 30 मिनट के बाद हम इस मिक्सचर में गाजर ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर। बारीक कटे हुए काजू, बारीक कटी हुई अदरक और हरी मिर्ची जो मैंने बारीक काट कर रखी थी। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इडली का बैटर तैयार हो गया है। अब हम इसकी टेम्परिंग तैयार करेंगे। पैन में एक बड़ा चम्मच ऑयल मैंने डाला है। ऑयल गरम होने के बाद हम इसमें मस्टर्ड सीड्स या राई ऐड करेंगे। राई जब क्रैकल हो जाएगी तो आप गैस बंद कर देंगे। ये देखिए हमारी राई क्रैकल हो रही है। अब हम अपनी टेम्परिंग को इडली बैटर में डालेंगे। ये टेम्परिंग मैंने ऐड कर ली है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच, दो छोटे चम्मच याद रखिएगा, इनो पाउडर डालेंगे और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। जब आप इनो पाउडर डालेंगे तो आपका बैटर थोड़ा सा फूलना शुरू हो जाएगा, थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठने लगेगा। तो हमारा बैटर रेडी है। अब हम अपने मोल्ड में थोड़ा सा ऑयल लगाकर उसकी ग्रीसिंग कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें इडली का बैटर पोर कर लेंगे चम्मच की हेल्प से। देखिए मैंने मोल्ड में इडली बैटर डाल दिया है। इडली कुकर में थोड़ा सा पानी डालेंगे नीचे और उसके बाद हम अपने मोल्ड को आ, कुकर में रखेंगे और इसे आठ से दस मिनट के लिए पका लेंगे। ये जो मैंने आपको इंग्रेडिएंट्स बताए हैं इससे तकरीबन 16 साइ-, 16 मीडियम साइज़ की इडली तैयार हो जाएंगी। तो अगर आपका मोल्ड बड़ा है या छोटा है या फिर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में इडली बनानी है तो आप अपनी नीड के हिसाब से इसका प्रपोर्शन सेम रखते हुए आप इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो ये देखिए आठ मिनट में हमारी इडलियाँ एकदम रेडी हो चुकी हैं।
अब दो से तीन मिनट के लिए हम इन्हें मोल्ड में ही रहने देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएं और फिर इसके बाद हम इनकी सर्विंग करेंगे। ये देखिए, मैंने इडलियाँ मोल्ड से निकाल ली हैं और ये बहुत ही कलरफुल लग रही हैं और साथ में tasty और healthy तो हैं ही। तो आप भी ये इडली ट्राई कीजिए। आप इसे कोकोनट चटनी या फिर सांभर के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही healthy and tasty है। अपने ब्रेकफास्ट में इसे ज़रूर खाइए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक के बटन पर हिट कर दीजिए, थम्स अप का बटन दबाइए। एक और अच्छी सी रेसिपी लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए Happy Cooking.